इसके बाद हम प्रश्न 16 करते हैं। एक निबंध प्रतियोगिता में आयोजकों ने तय किया कि प्रत्येक विजेता को रुपीस सौ और विजेता को छोड़कर प्रत्येक प्रतिभागी को पच्चीस रुपए पुरस्कार के रूप में दिए जाएंगे। यानी जितने तो विनर्स होंगे उनको सौ रुपए के हिसाब से देंगे हर विनर को, और बाकियों को पच्चीस रुपए के हिसाब से दिए जाएंगे। यदि पुरस्कारों में बांटी गई राशि रुपीस तीन हजार थी तो कुल तिरसठ प्रतियोगिताओं प्रतिभागियों में से विजेताओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेते हैं कि विजेताओं की संख्या है x, कुल विनर्स हैं x, तो बाकी प्रतियोगी कितने रह गए? कुल थे तिरसठ, उसमें से x है विनर्स, बाकी कितने रह गए? तिरसठ में से x निकाल दो। अब ध्यान से देखो, विनर्स को कितने रुपए मिलेंगे? सौ रुपए के हिसाब से। X winners हैं गुना सौ रुपए, तिरसठ माइनस एक्स अन्य प्रतिभागी हैं उनको कितने रुपए मिलेंगे? पच्चीस रुपए के हिसाब से। इसका मतलब विनर्स को बांटे जाने वाला जो पैसा है वो है x गुना सौ, और अन्य प्रतिभागियों भागियों को बांटे जाने वाला पैसा है तिरसठ माइनस एक्स गुना पच्चीस। इस पैसे और इन रुपयों, इन रुपयों और इन रुपयों को प्लस कर दे तो कुल अमाउंट आ जाएगी, और कुल राशि कितनी थी? तीन हजार रुपए। तो इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे। देखो कैसे, सौ को x से गुना किया सौ एक्स प्लस तिरसठ, ये जो पच्चीस है ये इस ब्रैकेट में तिरसठ से भी गुना होगा, उसके बाद x से भी गुना होगा। तो पच्चीस जब तिरसठ से गुना होगा तो आएगा पंद्रह सौ पचहत्तर, माइनस का निशान है तो माइनस, पच्चीस जब x से गुना होगा तो आ जाएगा पच्चीस एक्स बराबर है तीन हजार। अब देखो ध्यान से, सौ एक्स माइनस पच्चीस एक्स, इसको नहीं देखना क्योंकि x वाली रकम ये है और ये है। सौ एक्स माइनस पच्चीस एक्स हो गया पचहत्तर एक्स, ये पंद्रह सौ पचहत्तर यहां प्लस हो रहा था उधर जाके हो जाएगा माइनस। तीन हजार में से पंद्रह सौ पचहत्तर निकाला तो वो आ गया चौदह सौ पच्चीस, एक्स के साथ पचहत्तर गुना हो रहा है उधर जाएगा तो ये हो जाएगा भाग। पच्चीस के पहाड़े में सबसे पहले मैंने ये लाल पेन से पच्चीस के पहाड़े में काटा है, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस के साथ सत्तावन गुना करेंगे तो चौदह सौ पच्चीस आता है। हरे पेन से मैंने तीन और सत्तावन को काटा है, उन्नीस तिया सत्तावन, इसका मतलब x की जो वैल्यू आ गई, नीचे कुछ नहीं बचा ऊपर बचा उन्नीस, तो x की वैल्यू आ गई उन्नीस। विजेताओं की संख्या है, हमने शुरू में माना था विजेताओं की संख्या बराबर x, तो विजेताओं विजेताओं की संख्या हो गई x और x था उन्नीस। ये प्रश्न हमारा हल हो गया है। ठीक है बच्चों, thank you.